Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम Eunice de Souza की लिखी हुई पोएम रिमेंबर Medusa डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Medusa क्या है। Medusa एक नाम है एक क्रिश्चियन गॉडेस का, जो कि अपनी शैतानी हरकतों के लिए जानी जाती थी, मतलब वो ईविल गॉडेस थी आप कह सकते हो। और उन्होंने जीसस को चीट भी किया था, जिसकी वजह से उनको श्राप भी मिला था और उनका जो बाल है वो सांप टाइप का हो गया था, जिसकी वजह से वो बहुत भयानक दिखती थी। आप चाहो तो गूगल में सर्च करके देख सकते हो Medusa के बारे में। और Eunice de Souza एक इंडियन राइटर है, जो कि एक कैथोलिक क्रिश्चियनिटी के कल्चर में पली बड़ी थी और उनको बचपन से ही, आप लोग जानते ही होंगे कि जो कैथोलिक्स होते हैं वो लोग बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं, उनके रूल रेगुलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं। तो वो स्ट्रिक्ट रूल रेगुलेशन में पढ़ी पली बड़ी थी और उन्हीं के जो लाइफ के एक्सपीरियंस के ऊपर ही ये पोएम उन्होंने लिखा था। तो चलिए शुरू करते हैं poem. My dumb ox loyalty is the frozen heart the frozen stare. तो यहाँ पे ऑक्स का मतलब तो आप जानते हैं, लेकिन और डम्ब का मतलब है कुछ ना बोल पाना या फिर जो गूंगा होता है उसको डम्ब बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे जो डम्ब ऑक्स लॉयल्टी है, यहाँ पे राइटर कहना चाहती है कि मेरा जो आज्ञाकारी होने का जो स्वभाव है वो मेरे लिए फुलिशनेस है। तो फिर वो फुलिशनेस क्या किया था उन्होंने, अब वो बता रही है कि क्या फुलिशनेस उन्होंने किया था। उनका आज्ञाकारी होने का स्वभाव में क्या फुलिशनेस थी। वो कह रही है कि the frozen heart the frozen stare. तो फिर जब भी उनको कोई कुछ बोलता था तो फिर वो क्या करती थी, उस चीज़ को अपोज़ नहीं कर पाती थी। कोई भी उनको कुछ भी ऑर्डर देता था तो फिर वो उसको मान लेती थी चुपचाप। उनका हार्ट मानो जैसे जम सा जाता था, उनका हार्ट दुखता था, लेकिन वो अपनी जो फीलिंग्स है एक्सप्रेस नहीं कर पाता था। द फ्रोज़न स्टेयर मतलब चुपचाप घूरते रहना। मतलब कभी-कभी होता है ना, हम क्या करते हैं, हमको जब पता होता है कि हम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते या फिर अगर हम कुछ बोले भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा किसी को, एक हेल्पलेस टाइप की फीलिंग आ जाती है। और हेल्पलेस कंडीशन में हम बस ऐसे ही देखते रहते हैं। कहाँ देखते रहते हैं, वो अपने जो ख्यालों में खोए हुए चुपचाप बस देखते रहते हैं एक ही जगह में। तो यहाँ पे उसी चीज़ को रेफ़र किया गया है। तो फिर जब भी उनको कोई कुछ ऑर्डर देता था वो चुपचाप, उनका हार्ट मानो फ्रीज हो जाता था, वो कुछ बोल नहीं पाती थी और बस चुपचाप देखती रहती थी। फ्रोज़न मतलब ठहरे हुए, मतलब नज़र के साथ। Of long aloneness unpeopled even by terror. तो फिर धीरे धीरे वो क्या हुआ ना, वो पूरी अकेली पड़ गई। उनको ऐसा लगने लगा जैसे उनको समझने वाला कोई भी नहीं है। वो अपनी दिल की बात किससे शेयर करे, कोई नहीं है उनकी बात सुनने वाला, बस उनको सब ऑर्डर दे रहे हैं और उन्हें बस ऑर्डर फॉलो करना पड़ रहा है। और वो इतनी अकेली हो चुकी है, जो उनका डर है वो भी उनको छोड़ चुका है। मतलब यहाँ पे टेरर को पर्सनिफाई किया गया है, उसको एक इंसान की तरह बताया गया है, मानो डर एक इंसान हो और वो डर भी उनको छोड़ चुका है, उनका साथ छोड़ चुका है, उनके साथ कोई भी नहीं है।
Remember Medusa who could not love even herself. तो अब वो कह रही है कि Medusa को याद करो जो कि खुद से भी प्यार नहीं कर पाई, क्योंकि Medusa को श्राप मिलने के बाद वो बहुत ज़्यादा क्रूएल हो गई थी। वो सबसे हेट करती थी, इवन if वो खुद से भी हेट करती थी। अपना ही चेहरा देखकर उसे बहुत ज़्यादा खुद पे गुस्सा आता था क्योंकि वो इतनी ज़्यादा भयानक दिखने लगी हुई थी। तो फिर यहाँ पे राइटर्स शायद इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनको अभी खुद पे गुस्सा आ रहा है, उनको घुटन हो रही है, वो ऐसा फील कर रही है कि जो कुछ भी उन्होंने किया गलत किया, उनके साथ गलत हो रहा था, वो चुपचाप गलत सहती रही, उन्होंने अपोज क्यों नहीं किया। Better the flailing the angry words. तो फिर ये अब कह रही हैं कि ऐसे चुपचाप रहने से तो बेटर होता, फ्लेलिंग मतलब चिल्लाना, कि मैं चिल्ला देती, गुस्से में कुछ बोल देती, अपनी जो दिल की भड़ास है या फिर जो दिल में जो दर्द है मेरा, मुझे जो तकलीफ़ हो रही है वो मैं बता देती, अपोज कर लेती। Burning through the brain the certain sorrow, लेकिन ये वर्ड्स उनके बाहर नहीं आ पाए, ये सब उनके ब्रेन में ही रह गए, बार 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 उनके दिमाग में जो है ये घुटन सी जो फीलिंग है, गिल्ट वाली फीलिंग है, वो बस बार बार घूमती रही घूमती रही और उन्हें और ज़्यादा तकलीफ़ और दुख देती रही। Then letting go than the fall slow motion into that abyss. तो फिर ये किससे बेटर होता, कंपेयर किससे कर रही हैं कि मैंने हर चीज़ को जाने दिया और धीरे धीरे मैं खुद ही स्लोली स्लोली एक ऐसे खाई में गिर गई जिससे बाहर निकलना मेरे लिए मुश्किल हो गया। तो ये जो खाई है ये आप कह सकते हो कि लॉयल्टी की, उनकी लॉयल्टी की वजह से जो एक, अ, दास टाइप का जो एक कंडीशन उनका बन गया था कि उनका अपना कुछ एक स्टैंड पॉइंट नहीं रह गया, उनकी अपनी कोई चॉइसेस नहीं रह गई, वो बस कठपुतली की तरह जैसे उनके जो सीनियर्स थे या जो भी थे उनको जैसे उन घुमाते थे उनको वैसे ही घूमना पड़ता था, उनकी अपनी कोई लाइफ नहीं रह गई थी और वो एक गहरे खाई में चली गई। ये जो घुटन है, ये जो गिल्ट है और ये जो लोनलीनेस है, अकेलापन है और उनकी जो फ्रीडम है वो भी चली गई है। तो एक गहरे खाई में गिर जाने से, ऐसे चुपचाप सारी बातों को सह जाने से तो बेटर होता है कि मैं चिल्ला देती, मैं गुस्से में दो चार बातें बोल देती, अपने दिल की जो भड़ास है निकाल देती, रो लेती, अपना दुख दिखा देती। Each life line of words years in the making. तो फिर अब वो कह रही हैं कि जो वर्ड्स है, मतलब मुझे अपनी आवाज़ उठाने को या फिर मुझे इस चीज़ को रियलाइज़ करने को कि नहीं मैं ये गलत कर रही हूँ, मैं मुझे ये सब नहीं सहना चाहिए, मुझे अपने लिए स्टैंड लेने की ज़रूरत है। और स्टैंड लेने के लिए जो शब्द उन्होंने यूज़ किए हैं, मतलब जो वो बोलना चाहती थी उन शब्दों को प्रिपेयर करने के लिए, बोलने के लिए, अपने अंदर बोलने के लिए तैयार होने के लिए उनको सालों साल लग गए। मतलब वो बहुत जल्दी नहीं तैयार हो पाए, रियलाइज़ होने में बहुत टाइम लग गया और जो उनके दिल की भड़ास है उसको निकालने के लिए, शब्द जोड़ने के लिए उनको बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, सालों साल का टाइम लग गया।
तो फिर मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएट्री समझ में आ गई होगी। मुझे comment सेक्शन में बताइएगा कि एक्सप्लेनेशन वीडियो कैसी लगी, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो फिर चैनल को subscribe कर लीजिएगा अगर नहीं किया है, और like और share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।